आज हम बड़ी ई परिके बड़ी ई से जो शब्त होता है उन लोगों को भी हम आज परिंगे ये है छोटी और छोटी उके उपर इरेव जो है इसको हम लगाते ये हो जाएगा बड़ी ई ये क्या है बड़ी ई बड़ी ई से इक्ष ई ख इक्ष बड़ी ई से इद ई द इद न ई नही हम लोग जब ई को बोलेंगे तब हम लोग को जोड देकर बोलना है धीरे बोलेंगे तो छोटी ई होगा बड़ी ई किसे समय हम लोग जोड देकर बोलना है जैसे कि न इ नही ई श आकी मात्र न इशान इ र आकी मात्र न इरान ग इ गई इ श आकी मात्र इश ब न आकी मात्र इ बनाई न आकी मात्र इ न इ इ श इश ग आकी मात्र इ गई इ ख इच इख इच आ इ आई इ श आकी मात्र इ इश द ब आकी मात्र इ द बाई भ आकी मात्र इ भाई आप लोगों को ये लिखना है लिखने के बाद ये सारा वर्ड आपको आपके हिंदी कॉपी में लिखना है दो दो बार करके एक वर्ड दो दो बार करके आपको लिखना है ओके बच्चो अभी आप लोग ये सारे चीज़ परेगे और लिखेंगे भी